इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनिट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह ले। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड एफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मिदारी नहीं होगी। फंजी एल क्रीम एक एंटी फंगल दवा है जिसका उपयोग तवचा के फंगल संक्रमन जैसे एथलीट फोट, खुजली, थर्ष, दाद और सूखी, परदार तवचा के इलाज में किया जाता है। यह इन इंफेक्शन रोपैदा वाले कवक को बढ़ने से रोपता है। फंज साइड इफेक्ट बढ़ा सकता है। तवचा के संक्रमन आमतोर पर दो से चार सप्ताह के उपयोग के बाद ठीक हो जाते हैं। अगर आपकी स्थिती में कोई सुधार नहीं होता है तो इस बारे में अपने डॉक्टर को बताएं। प्रभाविक शेत्र को साफ और सूखा र इस दवा का सबसे आम साइड इफेक्ट लगाई गई जगह पर जलन, खुजली और लाली है। इस सित्वचा में सूखेपन, पपड़ी उतरने और फफोले होने जैसी समस्याएं आ सकती हैं। ये आमतोर पर गंभीर नहीं होते हैं और समय के साथ अपने आप ठीक हो जाते ह हैं। अगर ये बने रहते हैं या इनसे आपको परिशानी हो रही है तो डॉक्टर से संपर्ख करें। यदि आप किसी अलजिक रियेक्शन जैसे कि दाने, होंट, गले या चेहरे की सूजन, निगलने या सांस लेने में समस्या और मतली के लक्षन देखते हैं तो इमजनसी सहायता लें। आखों के संपर्ख में ना आने दें। आकस्मिक कॉंटेक्ट के मामले में पानी से अपनी आखों को धोलें और तुरंट चिकित सकिये सहायता लें। ऐसी संभावना नहीं है कि मूह या इंजेक्शन से ली जाने वाली अन्य दवाएं इस दवा के काम करने के तरीके पर असर डालेंगी। लेकिन अगर आपने हाल ही में किसी अन्य क्रीम का इस्तिमाल किया है जिसमें स्टेरोई था या अगर आपको किसी अन्य एंटी फंगल दवा से अलजी हुई थी तो अपने डॉक्टर को यह बात बताएं। यदि आप गर्भवती हैं या करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और अल नोटिफिकेशन को क्लिक करें धन्यवाद।